नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सहायक पुलिस आयुक्त संजय पाटिल ने चांदीवाल आयोग के समक्ष अपनी गवाही में कहा है कि सचिन वझे एक आज्ञाकारी और बहुत अच्छा काम करने वाले अधिकारी हैं। इस बीच राज्य में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या के बावजूद राज्य में लॉकडाउन नहीं लगाने का फैसला लिया गया है, लेकिन पाबंदियां और बढ़ाई जाएंगी। उधर एनसीपी के आगामी सूचना तक अपनी सभी राजनीतिक कार्यक्रमों स्थगित कर दिए गए हैं। पार्टी प्रवक्ता नवाब मलिक ने इसकी जानकारी दी है। वहीं विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जमकर तारीफ की है। तो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की बीमारी के कारण मुंबई महानगर पालिका के आगामी चुनाव में शिवसेना की जीत का सिलसिला बरकरार रखने और बीएमसी पर सत्ता काबिज रखने की जिम्मेदारी अब आदित्य के कंधों पर आ गई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। महाराष्ट्र के तत्कालीन गृहमंत्री अनिल देशमुख पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाने वाले मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह के पत्र में उल्लेखित सहायक पुलिस आयुक्त संजय पाटिल ने कहा कि सचिन वझे एक आज्ञाकारी और बहुत अच्छा काम करने वाले अधिकारी है। चांदीवाल आयोग के समक्ष अपनी गवाही में पाटिल ने यह भी कहा कि वरिष्ठों की ओर से भी वझे के बारे में कोई प्रतिकूल टिप्पणी कभी नहीं सुनी। पाटिल ने यह जानकारी होने से भी इनकार किया कि वझे या उनके तहत किसी अन्य मातहत पुलिस अधिकारी देशमुख द्वारा कथित जबरन वसूली की मांग किए जाने पर चर्चा के लिए कोई बैठक बुलाई थी। पाटिल ने वझे के साथ जिरह के दौरान ये बयान दिए। उन्होंने कहा कि मुंबई अपराध शाखा के अधिकारियों के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप है। इस ग्रुप में भी कई बार वझे को लेकर संवाद प्रदर्शित किए गए हैं। बता दें कि वझे उद्योगपति मुकेश अंबानी के यहाँ स्थित आवास के बाहर फरवरी 2021 में एक संदिग्ध वाहन खड़ा पाए जाने के मामले में और इसके ठीक बाद उक्त वाहन के मालिक एवं कारोबार मनसुख हिरेन की हत्या के मामले में मुख्य आरोपी है। वाहन में जिलेटिन की कुछ छड़ें रखी हुई थी। इसकी जांच जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, प्रदेश में बवाल बढ़ता गया था। राज्य में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या के बावजूद राज्य में लॉकडाउन नहीं लगाने का फैसला लिया गया है। हालांकि बढ़ती भीड़ और मरीजों की संख्या को देखते हुए राज्य सरकार ने पाबंदियों को और कड़ा करने का फैसला लिया है। बुधवार को उप मुख्यमंत्री अजित पवार की अध्यक्षता में मंत्रालय में हाई लेवल मीटिंग हुई, जो तकरीबन एक घंटे चली। बैठक के बाद राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने बताया कि कोरोना संक्रमित लोगों की बढ़ती संख्या चिंता का विषय है। तीन दिन में मरीजों की संख्या दोगुनी हो रही है, लेकिन इस सब के बीच राहत वाली बात यह है कि नब्बे फीसदी लोग लक्षण रहित है।
इनमें से भी सिर्फ एक फीसदी मरीजों को ही अस्पताल में भर्ती करना पड़ रहा है। फिर भी उप मुख्यमंत्री के साथ हुई बैठक में जिन सख्त प्रतिबंधों पर विचार किया गया है, उनमें सरकारी दफ्तरों में कर्मचारियों की उपस्थिति 50 से 75 प्रतिशत के बीच किए जाने पर चर्चा हुई है। प्राइवेट कार्यालयों में फिर से वर्क फ्रॉम होम लागू किए जाने की संभावना है। दुकानों, होटलों, रेस्टोरेंट्स और मॉल्स का समय कम किए जाने की भी संभावना है। अलावा इसके राजनीतिक धार्मिक कार्यक्रमों पर प्रतिबंध और सख्त किए जा सकते हैं। स्वास्थ्य सेवाओं को अलर्ट मोड पर रखने की तैयारी की गई है। सार्वजनिक परिवहन से यात्रा पर प्रतिबंध और सख्त किए जा सकते हैं। दिन में बेस्ट की बसों और लोकल पर प्रतिबंध की भी संभावना है। महाराष्ट्र में बुधवार को कोरोना वायरस संक्रमण के छब्बीस नए मामले सामने आए। पिछले 24 घंटे में आठ कोरोना मरीजों की बीमारी से मौत हो गई। मुंबई में एक दिन में कोरोना के पंद्रह मामले मिले, जो कि अब तक का सर्वाधिक है। यहाँ तीन मरीजों की मौत भी हुई है। स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि नए मामले पिछले दिन की तुलना में तैतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत बढ़ गए। इस स्थिति को देखते हुए राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार में सत्तारूढ़ पार्टनर एनसीपी ने आगामी सूचना तक अपने सभी राजनीतिक कार्यक्रम स्थगित कर दिए हैं। पार्टी के प्रवक्ता और राज्य के अल्पसंख्यक विकास मंत्री नवाब मलिक ने बताया कि कल यशवंतराव चव्हाण प्रतिष्ठान में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की बैठक में यह फैसला लिया गया। बैठक की अध्यक्षता पार्टी प्रमुख शरद पवार ने की। पार्टी ने अपने सभी नेताओं और मंत्रियों को निर्देश दिया है कि ऐसा कोई कार्यक्रम आयोजित न करे जिसमें भीड़ जमा हो। हालांकि मंत्रियों, प्रभारी मंत्रियों और संपर्क मंत्रियों को उनके संबंधित जिलों में जाकर कार्यकर्ताओं से संवाद स्थापित करने को कहा गया है। पार्टी के अंतर्गत चुनाव और सदस्यता अभियान को लेकर भी बैठक में चर्चा हुई। साथ ही आगामी स्थानीय निकाय चुनाव की तैयारी की भी समीक्षा की गई। यह तय किया गया कि स्थानीय निकाय चुनाव में किसके साथ गठबंधन करना है या नहीं करना है, इसका फैसला पार्टी नेता स्थानीय स्तर पर ही लेंगे। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जमकर तारीफ की। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में जिस तरीके का परिवर्तन हुआ है, उसे देखकर पूरी दुनिया अचंभित है। विरोधी कुछ भी कहे, लेकिन उनकी दाल नहीं गलने वाली है। जनता अपनी आंखों से सच देख रही है कि योगी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश ने विकास की एक नई राह पकड़ी है और प्रदेश में भाजपा काफी मजबूत है। इसलिए उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में भाजपा पिछले चुनाव के मुकाबले अधिक सीटें हासिल करेगी। फडणवीस ने प्रदेश भाजपा के उत्तर भारतीय मोर्चे के कार्यकर्ताओं की टीम को चुनाव प्रचार के लिए उत्तर प्रदेश रवाना किया। उत्तर भारतीय मोर्चा के करीब 500 कार्यकर्ता महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश में जाकर वहां की चौपन विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रचार करेंगे। इस मौके पर प्रदेश भाजपा के उत्तर भारतीय मोर्चे के अध्यक्ष संजय पांडे मौजूद थे। फडणवीस ने कहा कि महाराष्ट्र में रहने वाले उत्तर भारतीयों को उत्तर प्रदेश से जुड़ाव है, क्योंकि कई लोगों के वहां पर पैतृक गांव है।
इसलिए महाराष्ट्र में रहने वाले पार्टी के उत्तर भारतीय कार्यकर्ता उत्तर प्रदेश में जाकर भाजपा को जीत दिलाने में योगदान देंगे। बीएमसी चुनाव शिवसेना के लिए कोई नया नहीं है और पार्टी का संगठनात्मक ढांचा भी इस तरह का है कि इसके लिए उसे कुछ विशेष करने की जरूरत भी नहीं पड़ती। फिर भी चुनाव की दृष्टि से होने वाले नियोजन और इस बार की बदली परिस्थिति को देखते हुए आदित्य ठाकरे की मदद के लिए पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को विशेष रूप से सक्रिय रहने को कहा गया है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की बीमारी के कारण मुंबई महानगर पालिका के आगामी चुनाव में शिवसेना की जीत का सिलसिला बरकरार रखने और बीएमसी पर सत्ता काबिज करने की जिम्मेदारी अब आदित्य के कंधों पर है। शिवसेना में चर्चा है कि आदित्य इस जिम्मेदारी को ठीक उसी तरह से निभाएंगे जिस तरह 2002 में उद्धव ठाकरे ने बीएमसी चुनाव की जिम्मेदारी अपने कंधे पर ली थी और बीएमसी पर शिवसेना का झंडा बरकरार रखा था। खबर है कि उद्धव ठाकरे ने पार्टी के सभी छोटे बड़े नेताओं को यह निर्देश दिया है कि 500 वर्ग फीट के घर का प्रॉपर्टी टैक्स माफ करने का जो फैसला हाल ही में लिया गया है उसका जोरदार ढंग से प्रचार किया जाए। साथ ही अब तक पार्टी ने जनहित के जो काम किए हैं उन्हें जनता के बीच तीव्रता से और प्रभावी तरीके से पहुंचाया जाए। पार्टी नेताओं की इस बैठक में यह भी निर्देश दिया गया है कि होर्डिंग और बैनर लगाने के बजाय कार्यकर्ता और नेता सीधे जनता के बीच जाए और उन्हें शिवसेना द्वारा किए जा रहे और किए गए कार्यों की जानकारी दें।
पद्मश्री पुरस्कार पाने वाले उद्धव भराली पर एक नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म करने के आरोप लगे हैं। असम की उत्तरी लखीमपुर पुलिस ने भराली के खिलाफ कथित मामले में पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। तो किसी भी ऑनलाइन एग्जाम को क्रैक करने का दावा करने वाला राज तेवतिया दिल्ली पुलिस के हाथ लगा है। पिछले करीब पाँच सालों से Raj Tewatia online exam pass करवाने का धंधा कर रहा है। वहीं गुजरात के सूरत में एक प्रिंटिंग मिल में सुबह सुबह गैस लीक हो गई। इससे छह कर्मचारियों का दम घुट गया और उनकी जान चली गई। उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई बड़ी चूक में पंजाब सरकार ने और वह हरियाणा हाईकोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मेहताब सिंह गिल और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी गृह विभाग अनुराग अग्रवाल को इसकी जांच सौंप दी है। कमेटी से तीन दिन के अंदर रिपोर्ट मांगी गई है। इसी बीच केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि अब कारें बाइक और पेट्रोल डीजल से नहीं बल्कि पानी से चलेंगी। इसका पहला कारखाना उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में लगेगा। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
असम के रहने वाले पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाले उद्धव भराली पर दुष्कर्म के आरोप लगे हैं। उन पर एक नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म करने का आरोप है। असम की उत्तरी लखीमपुर पुलिस ने भराली के खिलाफ कथित मामले में पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। मामला दर्ज होने के बाद भराली ने गुवाहाटी उच्च न्यायालय में गिरफ्तारी से पहले जमानत याचिका दाखिल की। न्यायमूर्ति अरुणदेव चौधरी की बेंच ने उन्हें कुछ शर्तों के साथ अग्रिम जमानत दे दी। अदालत ने उद्धव भराली से पच्चीस हजार का जमानती बांड भरने के बाद उन्हें जमानत पर रिहा किया।
इसके अलावा अदालत ने आदेश दिया कि भराली को बिना लिखित आदेश के पुलिस स्टेशन के अधिकार क्षेत्र को छोड़कर जाने की अनुमति नहीं है। जिस छात्रा ने भराली पर दुष्कर्म का आरोप लगाया है, वह उद्धव भराली के ही संरक्षण में भी भराली ही उनका पालन पोषण कर रहे थे, लेकिन दुष्कर्म का मामला सामने आने के बाद उन पर कई तरह के सवाल उठने लगे हैं। बता दें कि उद्धव भराली ने ग्रामीण क्षेत्रों में आने वाले समस्याओं को हल करने के लिए 460 मशीनों का आविष्कार किया है। इन सभी को उन्होंने पेटेंट भी करवाया है। समाज में उनके योगदान के लिए उन्हें पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था। उनके नाम उनचालीस पेटेंट है और आज तक उन्होंने अट्ठानवे अन्वेषण किए हैं। उनके अन्य कुछ उल्लेखनीय यंत्र है सुपारी व अदरक के छिलके निकालने वाला यंत्र, चाय के पत्तों को निकालने वाला यंत्र आदि। किसी भी ऑनलाइन एग्जाम को क्रैक करने का दावा करने वाला राज तेवतिया दिल्ली पुलिस के हाथ लगा है। पिछले करीब पाँच सालों से Raj Tewatia online exam pass करवाने का धंधा कर रहा है। पूछताछ में उसने बताया कि वह एसएससी, सीएचएसएल, भारतीय थल सेना, भारतीय नौसेना, वन विभाग गार्ड की परीक्षा, रेलवे ग्रुप डी के अलावा जेवीवीएनएल समेत अन्य परीक्षाओं को पास करवा चुका है। बताया जा रहा है शादी के बाद इसकी पत्नी ने ऑनलाइन एग्जाम दिया था। इसी दौरान राज को ऑनलाइन एग्जाम में नकल करवाने का पता चला। उसने धीरे धीरे ऑनलाइन परीक्षा दिलवाने वाले सेंटर में हिस्सेदारी ले ली। इसके बाद वर्ष 2017 से पूरी तरह ऑनलाइन एग्जाम को पास करवाने के धंधे में उतर गया। उसका दावा है कि रूसी हैकर्स की मदद से वह किसी भी सिस्टम में घुस सकता है। अपनी गर्लफ्रेंड की मदद से आरोपी रूसी हैकर्स के संपर्क में आया था। यह भी बताया कि वर्ष 2018 में वह हैकर्स से मिलने के लिए रूस गया था। वहां उसने भारत में होने वाले ऑनलाइन एग्जाम को हैक करने के लिए टूल बनाने के लिए कहा। वहां से हैकर्स से बातचीत कर उनको भारत भी लाया। उसके कहने पर 2020 में कुछ हैकर्स यहाँ भारत में आए थे और लॉकडाउन में फंस गए थे। उनकी मौजूदगी का पुलिस को पता चला है। गुजरात के सूरत में एक प्रिंटिंग मिल में सुबह सुबह गैस लीक हो गई। इससे छह कर्मचारियों का दम घुट गया और उनकी जान चली गई। हादसे में 20 से ज्यादा लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक Vishwaprem dyeing and printing mill के पास टैंकर से गैस रिसाव के कारण यह हादसा हुआ। सूरत नगर निगम के प्रभारी मुख्य अग्निशमन अधिकारी बसंत पारिक ने बताया कि सुबह करीब चार बजकर पच्चीस मिनट पर घटना की जानकारी हुई। बताया जा रहा है कि मिल के पास एक नाला स्थित है। सुबह सुबह एक अज्ञात टैंकर चालक उस नाले में जहरीला केमिकल डाल रहा था। इसी समय जहरीली गैस का रिसाव होने लगा। इसकी चपेट में मिल के कर्मचारी भी आ गए और लोगों का दम घुटने लगा। यह जानकारी जैसे ही लोगों में पहुंची, अफरा तफरी मच गई। किसी ने पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर गंभीर हालत वाले लोगों को तुरंत अस्पताल पहुंचाया। प्राथमिक जानकारी के मुताबिक हादसे में छह लोगों की मौत हो गई। हादसे के सही कारण का भी पता लगाया जा रहा है।
मौके पर पहुंचकर दमकल कर्मियों ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। इस घटना में कई कर्मचारी बेहोश हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। दमकल कर्मचारियों ने टैंकर के वॉल्व को बंद करके गैस रिसाव पर काबू पाया। पंजाब के सीमांत जिला फिरोजपुर में रैली करने आ रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई बड़ी चूक के कारण बुधवार को प्रधानमंत्री को रैली रद्द कर वापस दिल्ली लौटना पड़ा। मामले में पंजाब सरकार ने पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मेहताब सिंह गिल और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी गृह विभाग अनुराग अग्रवाल को इसकी जांच सौंप दी है। कमेटी से तीन दिन के अंदर रिपोर्ट मांगी गई है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार सुबह 11 बजे विमान से सुबह बठिंडा पहुंचे थे। वहां पंजाब सरकार की ओर से वित्त मंत्री मनप्रीत बादल ने उनका स्वागत किया। प्रधानमंत्री को बठिंडा एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर से हुसैनीवाला पहुंचकर राष्ट्रीय शहीद स्मारक का दौरा करना था, परंतु मौसम खराब होने के कारण हेलीकॉप्टर उड़ान नहीं भर सका। इस कारण प्रधानमंत्री का काफिला सड़क मार्ग से फिरोजपुर के लिए निकला था। बठिंडा के करीब 100 किलोमीटर दूर स्थित फिरोजपुर से करीब 8 किलोमीटर पहले ही प्रधानमंत्री के काफिले को रास्ते में रोक लिया गया। भारत पाक सीमा पर हुसैनीवाला से करीब 30 किलोमीटर दूर स्थित इस जगह पर कुछ किसान पहले से धरने पर थे और जब उन्हें पता चला कि प्रधानमंत्री का काफिला इसी रास्ते से आ सकता है तो उन्होंने और लोगों को भी बुला लिया। यह संवेदनशील क्षेत्र माना जाता है और आतंकी निशाने पर रहा है। अब कारें और बाइक पेट्रोल डीजल से नहीं बल्कि पानी से चलेंगी। इसका पहला कारखाना उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में लगेगा। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि ग्रीन हाइड्रोजन के जरिए प्रयागराज में कारखाना लगेगा, जहां पानी से ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को अलग कर ईंधन बनाया जाएगा। इससे न केवल लोगों को रोजगार मिलेगा बल्कि सस्ता ईंधन भी मिलेगा। गडकरी ने यह भी कहा कि यमुना नदी पर सी प्लेन चलेगा और दूसरी चरण की योजनाओं का शिलान्यास करके जब मैं प्रयागराज आऊंगा तो आपसे वादा करता हूं कि सी प्लेन से ही आऊंगा। गडकरी श्रृंगवेरपुर धाम में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि देश बदल रहा है और हम जो कहते हैं उसे पूरा करते हैं। इस मौके पर अयोध्या से रामेश्वरम तक सड़क बनाने की भी घोषणा की। इससे पहले गडकरी ने राम जन्मभूमि अयोध्या से भगवान श्री राम के वनवास स्थल चित्रकूट को जोड़ने वाले राम वन गमन मार्ग का शिलान्यास किया। गडकरी ने कहा कि भगवान राम के सेवक के रूप में यह कार्य करने आया हूं। पाँच हजार करोड़ की लागत से दो सौ इक्यावन किलोमीटर लंबा राम वन गमन मार्ग बनेगा और राम वन गमन मार्ग बन जाने से ढाई से तीन घंटे में अयोध्या से चित्रकूट की दूरी तय हो सकेगी। इस मौके पर केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने प्रयागराज को करोड़ों की 400 दूसरी परियोजनाओं की भी सौगात दी।
दुनिया की सबसे बड़ी खबरों में आज पाकिस्तान से जुड़ी दो अहम खबरें हैं। एक में प्रधानमंत्री इमरान खान का सच सामने आया है तो दूसरे में पाकिस्तान मूल के एक नामचीन शख्स की बेशर्मी सामने आई है। इमरान खान जहां विदेशी चंदे को छिपाने पर बुरी तरह से घिर गए हैं, तो पाकिस्तान में जन्मा लॉर्ड नज़ीर अहमद के एक बच्चे के साथ अप्राकृतिक मैथुन और एक लड़की के साथ दो बार रेप के प्रयास का दोषी पाया गया है। वहीं अमेरिका के फिलाडेल्फिया शहर में दो मंजिला मकान में लगी भीषण आग में आठ बच्चों समेत बारह लोगों की मौत हो गई। दमकल अधिकारियों ने यह जानकारी दी। इसी बीच अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच खींची डूरंड लाइन पर दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ गया है। पाकिस्तान द्वारा बिछाई गई कंटीली बाड़ को तालिबान लड़ाकों ने कई जगहों से उखाड़ फेंका है। तो उत्तर कोरिया का तानाशाह किम जोंग फिर से सुर्खियों में है। उत्तर कोरिया द्वारा किया गया हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण अमेरिका को नागवार गुजरा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अब अपनी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले विदेशी चंदे को छिपाने पर बुरी तरह से घिर गए हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के एक बैंक स्टेटमेंट से पता चला है कि पार्टी को एक दशमलव छह चार अरब रुपए का फंड मिला, जिसमें से इकतीस करोड़ रुपए से अधिक की कोई रिपोर्ट ही नहीं की गई और इसका कोई हिसाब नहीं रखा गया। पीएमएलएन के उपाध्यक्ष मरियम नवाज ने एक बयान में कहा कि इमरान खान ने न केवल चोरी की और छिप गए, बल्कि लोगों की जेबें भी लूट ली हैं। पीटीआई के खिलाफ चल रहा विदेशी फंडिंग का मामला 2014 में पार्टी के संस्थापक सदस्य अकबर बाबर द्वारा दायर किया गया था। मूल फाइलिंग में बाबर ने महत्वपूर्ण वित्तीय अनियमितताओं का आरोप लगाया, जिसमें धन के अवैध स्रोत पाकिस्तान और विदेशों में छिपाए गए बैंक खाते, मनी लॉन्ड्रिंग और मध्य पूर्व से अवैध धन प्राप्त करने के लिए निजी बैंक खातों का उपयोग शामिल है। साफ है कि चुनाव से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी की तरफ से जो मंसूबे पेश किए जाते रहे, वह कहीं दिखाई नहीं देती। सरकार की तमाम कोशिशों, मित्र देशों से बड़ी मदद हासिल करने में कामयाबियों और सरकार के लंबे चौड़े दावों के बावजूद कड़वी सच्चाई यही है कि देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बहुत कुछ करना होगा। पाकिस्तान में जन्मा लॉर्ड नज़ीर अहमद एक बच्चे के साथ अप्राकृतिक मैथुन और एक लड़की के साथ दो बार रेप के प्रयास का दोषी पाया गया है। नज़ीर के साथ उसके दो भाइयों को मोहम्मद फारूक और मोहम्मद तारिक के खिलाफ आरोप सही पाए गए हैं। नज़ीर के दोनों भाई ज़्यादा उम्र हो जाने के कारण ट्रायल में शामिल होने के लिए अनफिट पाए गए थे। इससे पहले एक महिला ने कोर्ट को बताया था कि नज़ीर अहमद ने साल 1973 और 1974 में रेप का प्रयास किया था। उस समय नज़ीर की उम्र 16 या 17 साल की थी और पीड़ित लड़की उससे भी काफ़ी छोटी थी।
नजीर अहमद ने इन आरोपों को दुर्भावनापूर्वक करार दिया था और सभी आरोपों को खारिज किया था। सुनवाई के दौरान नजीर अहमद को रेप के प्रयास और अप्राकृतिक मैथुन का दोषी पाया गया है। ब्रिटिश अदालत अब 4 फरवरी को इस मामले में सजा का ऐलान करेगी। लॉर्ड नजीर अहमद लेबर पार्टी के वरिष्ठ नेता और ब्रिटिश पीएम रह चुके टोनी ब्लेयर का करीबी भी माना जाता रहा है। यही नहीं, लॉर्ड नजीर अहमद ब्रिटिश संसद के उच्च सदन हाउस ऑफ लॉर्ड में आजीवन सदस्य नियुक्त किए गए पहले मुस्लिम सांसद हैं। लॉर्ड नजीर अक्सर भारत के खिलाफ जहरीला बयान देता रहता है। साल 2019 में उसने पीएम मोदी के मौत की कामना की थी। वह लेबर पार्टी का पूर्व नेता भी रह चुका है। अमेरिका के फिलाडेल्फिया शहर में दो मंजिला मकान में लगी भीषण आग में आठ बच्चों समेत बारह लोगों की मौत हो गई। दमकल अधिकारियों ने यह जानकारी दी। अधिकारियों ने बताया कि दो लोगों को अस्पताल भेजा गया है और अन्य पीड़ितों की तलाश की जा रही है। अधिकारियों ने कहा कि इस भीषण आग से और भी लोगों की जान जाने की आशंका है। इस मकान में कुल 26 लोग रहते थे। अब तक आठ लोगों को बचा लिया गया है। दमकल अधिकारियों के अनुसार मकान में आग लगने की सूचना देने वाला अलार्म काम नहीं कर रहा था। बुधवार तड़के लगी आग का कारण भी ज्ञात नहीं है, लेकिन यह शहर में हुआ अब तक का सबसे बड़ा हादसा है जिसमें इतने लोगों की जान चली गई। यह घटना फेयरमाउंट इलाके की है, जो शहर के उत्तर पश्चिम में स्थित है। पास में ही फिलाडेल्फिया म्यूजियम ऑफ आर्ट भी स्थित है। अधिकारियों ने घटनास्थल के पास मीडिया को सभी जानकारी भी दी। राष्ट्रपति जो बाइडन की पत्नी जिल बाइडन ने घटना पर शोक जताते हुए ट्वीट किया और कहा कि फिलाडेल्फिया में आग लगने की घटना में मारे गए लोगों के परिवारों और उनके प्रियजनों के प्रति मेरी संवेदनाएं हैं। शहर के मेयर जिम केनी ने कहा कि यह निसंदेह हमारे शहर के इतिहास में सबसे दुखद दिनों में से एक है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच खींची डूरंड लाइन पर दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ने के आसार अब साफ नजर आ रहे हैं। पिछले कुछ महीनों और हफ्तों में दोनों देशों के बीच सरहद पर पाकिस्तान द्वारा बिछाई गई कंटीली बाड़ को तालिबान लड़ाकों ने कई जगहों से उखाड़ फेंका है। अफगानिस्तान अंग्रेजों के शासन के दौरान खींची गई अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया के बीच इस सीमा रेखा को स्वीकार नहीं करता है। डूरंड लाइन के अस्तित्व में आने के बाद काबुल पर हुकूमत करने वाली हर सरकार ने इस लाइन को मंजूर करने इनकार किया है। दूसरी तरफ Pakistan inter services public relations के महानिदेशक मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि अफगानिस्तान के साथ सरहद पर कंटीली बाड़ बिछाने का काम योजना के मुताबिक जारी रहेगा। इस बाड़ को लगाने में शहीदों का खून बहा है।
हम इसकी हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद पर बाड़ की आवश्यकता है ताकि व्यापार, बॉर्डर क्रॉसिंग और सुरक्षा से जुड़े मुद्दों को रेगुलेट किया जा सके। इस बाड़ का उद्देश्य लोगों को बांटना नहीं बल्कि उनकी सुरक्षा करना है। तो तालिबान हुकूमत के एक कमांडर सनाउल्लाह संगीन ने बताया कि उनकी सरकार पाकिस्तान को बाड़ का काम जारी नहीं रखने देगी। बता दें कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सरहद पर 1200 से अधिक पाकिस्तानी बॉर्डर पोस्ट है, जबकि अफगानिस्तान ने इस बॉर्डर पर सिर्फ 377 पोस्ट ही बनाए हैं। तानाशाह किम जोंग की सुर्खियां बनने का कारण हाल में उत्तर कोरिया द्वारा किया गया हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण है, जिसको सफल बताया जा रहा है। इस मिसाइल ने 700 किलोमीटर दूर अपने टारगेट पर सटीक वार किया। इस मिसाइल की गति की बात करें तो ये करीब 6000 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से अधिक रही होगी। इसका अर्थ है कि ये दुश्मन को संभलने का बेहद कम समय देती है। उत्तर कोरिया की तरफ से कहा गया है कि इस मिसाइल ने उनके नए फ्यूल सिस्टम पर विश्वसनीयता को बढ़ा दिया है, लेकिन अमेरिका और उत्तर कोरिया के बीच 36 का आंकड़ा रहा है। हालांकि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप दशकों में ऐसे पहले राष्ट्रपति बने थे जो किम को एक मंच पर लाने में सफल हुए। उनकी इस कोशिश के बाद भी ये एक सच्चाई है कि ट्रंप और किम के बीच हुए दो सम्मेलनों के बावजूद भी दोनों के बीच कोई समझौता नहीं हो सका। इसके बावजूद ट्रंप ने हार नहीं मानी और लगातार किम को लेकर अपना पक्ष भी रखते रहे। इसकी बदौलत ट्रंप पद पर रहते हुए उत्तर कोरिया की सीमा में दाखिल होने वाले पहले राष्ट्रपति भी बने। बावजूद इसके किम ने अपने मिसाइल परीक्षण की सफलता से उत्साहित होकर यहां तक कहा था कि वो अमेरिका को बर्बाद कर देंगे।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।